Dear students, आज हम रचना प्रसून से पार्ट 19 निबंद लेखन पढ़ेंगे. निबंद लिखना एक कला है. जब कोई विशे, सोच या अपनी निजी अनुभव यानि एक्स्पिरियंस के आधार पर लिखा जाता है, वह निबंद कहलाता है. निबंद लिखते समय, निमलिखित बातों का धान रखना आवश्चक है. पहला, दिये गए विशे को अच्छी तरह समझ कर उसके वारे में शांत मन से सोचना चाहिए. दूसरा, मन में आए विचारों और भावों को क्रम से लिखना चाहिए. तीसरा, विचारों को अनुछेदों में बाट कर लिखना चाहिए. यानि हर अनुछेद, हर एक विशेश बात के लिए आप अनुछेद बदलिये. यानि पैराग्राफ, भाशा, सरल और स्पष्ट होने चाहिए. हम निबंध में मुहावरों, लोकुत्तियों, कविताओं, सूक्तियों आधे का प्रियोग भी कर सकते हैं. ये कुछ बाते हैं, जो हमें निबंध लिखते समय याद रखनी हैं. नीचे पीडियेक में हाफियली एक्जाम का निबंध दिया गया है हमारा राश्टिय ध्वज तिरंगा. अपनी लेंग्विज कॉंपी में लिखिए, पढ़िए और याद कर लिए.